भारत के खनिज संसाधन वीडियो सीरीज का तीसरा पार्ट ये संबंधित रहेगा बॉक्साइट। बॉक्साइट वह खनिज है जिससे एल्यूमिनियम जैसी बहुउपयोगी धातु प्राप्त होती है। बॉक्साइट इससे इस अयस्क इस अयस्क से एल्यूमिना तैयार किया जाता है और उसी से बनाया जाता है एल्यूमिनियम। इसी वीडियो में हम बॉक्साइट से संबंधित विभिन्न तथ्य, एल्यूमिनियम का उपयोग और भारत में बॉक्साइट खनन से संबंधित क्षेत्र, राज्य व उनका उनमें उपलब्ध भंडार और उत्पादन के दृष्टिकोण से राज्यों का क्रम जानेंगे और साथ ही जानेंगे विश्व के प्रमुख खनन क्षेत्र। चर्चा करते हैं हम बॉक्साइट की सामान्य बातें। बॉक्साइट खनिज या अयस्क एल्यूमिनियम का मुख्य स्रोत है। विश्व का अधिकांश एल्यूमिनियम इसी बॉक्साइट खनिज से प्राप्त किया जाता है। भारत में इसकी प्राप्ति लोहा भस्म के रूप में होती है। ये सभी भस्म लेटेराइट प्रकार के हैं। यह खनिज जो बॉक्साइट खनिज है, इसका नाम बॉक्साइट क्यों पड़ा, इसकी पृष्ठभूमि में हम बात करें तो हमें जानकारी होगी कि फ्रांस, यूरोप महाद्वीप का जो देश है फ्रांस, उसमें लेस बॉक्स नाम का स्थान है। उसके निकट विश्व में सबसे पहले इसकी प्राप्ति हुई थी। लेस बॉक्स के नाम पर ही, इसी आधार पर इस खनिज का नाम बॉक्साइट रखा गया, बॉक्साइट पड़ा। इस बॉक्साइट खनिज का रंग सफ़ेद, भूरा या गुलाबी रंग का होता है, जो मिट्टी जैसा दिखता है। इस बॉक्साइट की एक विशेषता यह भी है कि खानों से निकलने पर यह इतना मुलायम होता है कि हाथ लगाने के बाद, हाथ लगाने मात्र से ही ये टूट जाता है। लेकिन निष्कर्षण के बाद में, खानों से निष्कर्षण के बाद में वायुमंडल के संपर्क में आते ही इसकी कठोरता बढ़ जाती है। इसकी आकृति मटर के दानों के समान होती है, जो आराम से पहचान ली जाती है। देखते ही बॉक्साइट की अयस्क है। बॉक्साइट का निर्माण पृथ्वी की सतह पर या उसके निकट ही होता है और बॉक्साइट में धातु का अंश होता है वो चौरासी प्रतिशत तक होता है। अब हम जाने हम जानेंगे कि बॉक्साइट का उपयोग कहाँ होता है। ये बॉक्साइट ही है जिससे विश्व का अधिकांश एल्यूमिनियम प्राप्त होता है। बॉक्साइट अयस्क से सबसे पहले एल्यूमिनियम बनाया जाता है और उससे एल्यूमिनियम तैयार किया जाता है। और एल्यूमिनियम एक बहुउपयोगी, हल्की, लचीली धातु है जो श्रेष्ठ विद्युत चालक है, जिसमें जंग भी नहीं लगता। इससे विद्युत से संबंधित तार, मशीनरी अनेक उद्योगों में प्रयुक्त किया जाता है और हल्की धातु होने के कारण वायुयान में, वायुयानों में प्रयुक्त होती है। पानी के जो जलीय जहाज होते हैं उनमें ये प्रयुक्त होती है। बिजली के तार बनाए जाते हैं, मिसाइलों में भी इसका उपयोग होता है। सेना से संबंधित कई उपकरण, आयुध बनाए जाते हैं और जो घरों में हम देखते हैं इमारती दरवाजे और खिड़कियाँ, वो भी इससे निर्मित होती हैं। और इसके अनेक उपयोग हैं। घरों में जो बर्तन होते हैं एल्युमिनियम के, हल्के होते हैं, लचीले, वहाँ भी इसका बहु उपयोग होता है। अब हम अद्यतन आंकड़ों के मुताबिक, यानी जो नवीनतम डाटा है उनके अनुसार जान लेते हैं कि भारत में बॉक्साइट के कौन-कौन से राज्यों में इसके भंडार हैं और उत्पादन में कौन से राज्य का स्थान ऊपर है, तो उसकी हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। भंडार के दृष्टिकोण से भारत का वर्तमान समय में नवीनतम आंकड़ों के मुताबिक विश्व में पांचवा स्थान है और उत्पादन के दृष्टिकोण से छठा स्थान है। भारत में लगभग पिचानवे प्रतिशत बॉक्साइट उत्पादन उड़ीसा, झारखंड, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, तमिलनाडु इन राज्यों से और आंशिक रूप से मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक राज्यों से भी प्राप्त होता है। तो उनमें हम बारी बारी से देखेंगे कि सर्वाधिक उत्पादन के दृष्टिकोण से जिस राज्य का स्थान है वो है उड़ीसा। उड़ीसा राज्य में मुख्य उत्पादक जिले हैं कोरापुट, कालाहांडी, संबलपुर और वहीं बोलनगीर और कोरापुट जिलों के जिलों में गंधमादन पठार है, उसमें इसका सर्वाधिक उत्पादन होता है, सर्वाधिक भंडार है वहाँ इस राज्य में। उड़ीसा में उत्पादन नवीनतम डाटा के अनुसार पचास दशमलव सोलह प्रतिशत हुआ था, पचास दशमलव एक छः प्रतिशत हुआ था और भारत का, संपूर्ण भारत का जो आधे से अधिक यानी पचास दशमलव एक छः प्रतिशत उत्पादन करके उड़ीसा प्रथम स्थान पर रहा है। और इसमें इसको यदि हम टन के टन के अकॉर्डिंग इसको देखें, टन से इसका आकलन करें तो उनचास दशमलव उत्पादन हुआ उड़ीसा में। और यहाँ से प्राप्त बॉक्साइट की जो मात्रा है, इस यहाँ से प्राप्त खनिज में बॉक्साइट की मात्रा है उसमें बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत तक इसका अंश पाया जाता है।
उड़ीसा का स्थान प्रथम, उसके बाद में अगला स्थान यानी दूसरे स्थान पर भारत का राज्य है झारखंड। झारखंड में उत्पादन हुआ था ग्यारह दशमलव आठ सात प्रतिशत और वजन में ग्यारह दशमलव छः एक लाख टन उत्पादन हुआ और ये दूसरे स्थान पर रहा है। यानी उड़ीसा के बाद में झारखंड का स्थान है। झारखंड के मुख्य उत्पादक जिले हैं उनमें रांची, पलामू, गुमला, लोहारदगा और गिरिडीह मुख्य हैं। इन जिलों में मुख्य उत्पादन होता है इसका। यहाँ भंडार आठ करोड़ टन आके गए हैं और यहाँ से प्राप्त जो बॉक्साइट है उसमें धातु का अंश, खनिज में धातु का अंश, बॉक्साइट का अंश है, वो 50 से लेकर तिरसठ प्रतिशत के बीच में पाया जाता है। तीसरे नंबर पर हम रखेंगे गुजरात को। गुजरात में अनुमानित भंडार पाँच करोड़ टन है और गुजरात में जो बॉक्साइट की मात्रा है वो अट्ठावन से लेकर साठ प्रतिशत पाई जाती है खनिज में। और यहाँ के मुख्य जिले हैं खेड़ा, जामनगर, जूनागढ़, कच्छ, सूरत, साबरकांठा, भावनगर और पोरबंदर। हमें इन जिलों को इसलिए भी याद रखना होता है कि अनेक जगह इनके नाम आते हैं और मैप के जो क्वेश्चन होते हैं कक्षा बारह में और कक्षा दस में सामाजिक विज्ञान में, तो वहाँ हमें ध्यान रखना होता है कि कौन सा जिला किस राज्य में। चौथे नंबर पर बॉक्साइट उत्पादन में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में जो अनुमानित भंडार है वो है आठ दशमलव जीरो पाँच करोड़ टन और उत्पादन हुआ था यहाँ नौ दशमलव छः चार लाख टन। और यहाँ के प्रमुख जिले हैं कोल्हापुर, रत्नागिरी, पुणे, कोलाबा, थाने और सतारा। पांचवें स्थान पर उत्पादन के दृष्टिकोण से जो भारत में पांचवा स्थान है रखता है उस राज्य का नाम छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ में मुख्य उत्पादक जिले हैं सरगुजा, रायगढ़, बिलासपुर, कोरबा, राजनांदगांव, महासमुंद। और यहाँ तीस से लेकर पैंतीस करोड़ टन जो बॉक्साइट का निक्षेप प्राप्त है, ऐसा आकलन किया गया है, वो उत्तम कोटि का है, उत्तम प्रकार का है। यहाँ उत्पादन हुआ था छः दशमलव एक आठ प्रतिशत और वजन में था ये छः दशमलव चार जीरो लाख टन। और इस तरह से पांचवें स्थान रखता है। अब हम जाने छठे स्थान पर, उससे पहले एक बार छत्तीसगढ़ का ही हमें और देख लेते हैं छत्तीसगढ़ की विशेषता कि छत्तीसगढ़ वो राज्य है जो भारत के सर, भारत का सर्वाधिक बॉक्साइट निक्षेप रखता है और यहाँ धातु की मात्रा बासठ प्रतिशत तक है।
यानी कि वर्तमान में उत्पादन में उड़ीसा नंबर वन पे है, दूसरे नंबर पे झारखंड है और पाँचवें नंबर पर छत्तीसगढ़ है। लेकिन बावजूद इसके छत्तीसगढ़ में भारत का सर्वाधिक बॉक्साइट निक्षेप है और यहाँ बॉक्साइट का मात्रा है वो भी पैंसठ प्रतिशत तक है, सर्वाधिक है। छठे नंबर पर हम देखते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु में दो दशमलव सात चार प्रतिशत उत्पादन हुआ था, वजन में दो दशमलव छः चार लाख टन और छठे स्थान पर है तमिलनाडु। तमिलनाडु के मुख्य उत्पादक जिलों के नाम है सलेम, मदुरै, नीलगिरी, कोयम्बटूर और यहीं पर इसी राज्य में पालनी, जवादी और सेवराई पहाड़ी हैं, वहाँ से इसका उत्पादन होता है। और इस राज्य से प्राप्त खनिज में 45 से लेकर 60 प्रतिशत तक बॉक्साइट पाया जाता है। सातवें स्थान पर हम रख लेंगे मध्य प्रदेश को उत्पादन के दृष्टिकोण से नवीनतम डाटा के अनुसार, और यहाँ के मुख्य जिले हैं बालाघाट, कटनी, मंडला, जबलपुर, शहडोल और सियोनी। इस राज्य में ये मुख्य उत्पादक जिले हैं। आठवें नंबर पर कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्य उत्पादक जिले हैं बेलगांव, बाबा बुदन पहाड़ी, दक्षिणी कनारा जिले और अनुमानित भंडार कर्नाटक के हैं 50 लाख टन। अन्य जो मुख्य राज्य हैं उनमें आंध्र प्रदेश, गोवा और इसके अलावा जो जम्मू जम्मू कश्मीर, वहाँ भी इसके भंडार हैं। पुंछ जिला है वहाँ, उसमें मुख्य रूप से इसका उत्खनन होता है। बासठ प्रतिशत अभी ये, ये तो थे मुख्य जिले, मुख्य राज्य भारत के जहाँ से जो बॉक्साइट का उत्पादन होता है और बॉक्साइट के भंडार हैं। कुछ अन्य तथ्य हम जान लेते हैं कि भारत में 80 प्रतिशत बॉक्साइट से सिर्फ एल्यूमिनियम बनाने में काम आता है। अस्सी प्रतिशत बॉक्साइट का काम सिर्फ एल्यूमिनियम बनाने में किया जाता है और भारत से जो एल्यूमिनियम बनाया जाता है, एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है, उसका 60 प्रतिशत भारत में उपयोग कर लिया जाता है। शेष 40 प्रतिशत को यूरोपीय देशों में और रूस में और खाड़ी के देश, जैसे खाड़ी के देशों में जैसे इराक, ईरान इत्यादि जो देश आते हैं उनमें निर्यात कर दिया जाता है। और 15 से 20 लाख टन, ये जो 40 प्रतिशत हिस्सा है उसकी मात्रा होती है 15 से 20 लाख टन, लगभग इतना निर्यात कर दिया जाता है। और निर्यात में अर्धनिर्मित धातु होती है एल्यूमिना, उसका निर्यात किया जाता है। और इसके अलावा एक तथ्य हो रहा है कि भारत में जो उत्पादन होता है उसका लगभग बासठ प्रतिशत उत्पादन उड़ीसा और झारखंड राज्य करते हैं। तो फिर से मैं इनको दोहरा रहा हूँ कि भारत में उत्पादन के दृष्टिकोण से उड़ीसा सेकंड नंबर पर, झारखंड। और 2013-14 के आंकड़ों से हम इसको और देखना चाहें, इस तथ्य को स्पष्ट करना चाहें तो 2013 और 14 में, 2013-14 के दौरान भारत में कुल 217 लाख टन उत्पादन किया गया था इसका। चलिए हम थोड़ा सा विस्तार से इसको और देख लेते हैं वैश्विक स्तर पर। वैश्विक स्तर पर प्रमुख उत्पादक देश हैं, उनमें क्रमशः ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, चीन और गुयाना देश हैं जिनसे बॉक्साइट का उत्पादन किया जाता है। और प्रमुख खनन केंद्रों में ऑस्ट्रेलिया में केप यॉर्क प्रायद्वीप और वाइप क्षेत्र, संयुक्त राज्य अमेरिका में आर्कनसास राज्य का जो सेलाइन का और काउंटी क्षेत्र है वहाँ से बॉक्साइट उत्पादन होता है। जमैका में सेंट एलिजाबेथ और सेंट मेरी क्षेत्र है जिससे बॉक्साइट प्राप्त होता है। पूर्व सोवियत संघ से में कोला प्रायद्वीप है, बॉक्साइट के वहाँ अच्छे भंडार हैं, यहाँ से भी बॉक्साइट प्राप्त किया जाता है। गिनी, यहाँ बोको और बरू का द्वीप है, उससे बॉक्साइट की प्राप्ति होती है। और दक्षिण अफ्रीका के नेटाल प्रांत से। ये हमारा बॉक्साइट जिससे संबंधित हमने जानकारी प्राप्त की, बॉक्साइट खनिज से, बॉक्साइट अयस्क से संबंधित जानकारी प्राप्त की। अगले वीडियो में हम दूसरे खनिज के बारे में जानेंगे। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स।